हेलो फ्रेंड्स, UPPCS ONE संकल्प से सिद्धि के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमने अपनी प्रहार मैगजीन के फर्स्ट पार्ट को कवर कर लिया है, जिसमें हमने अप्रैल, मार्च और फरवरी के करंट के साथ साथ उत्तर प्रदेश स्पेशल, साथ ही साथ बजट और आर्थिक सर्वेक्षण को भी कवर अप किया है। आज मैं आप लोगों के साथ सेकंड पार्ट को डिस्कस करूंगी, जिसमें हम लोग जनवरी, दिसंबर और नवंबर, अक्टूबर की करंट को डिस्कस करेंगे। देखिए, एग्ज़ाम में केवल और केवल चौदह दिन या कहा जाए तो बारह या तेरह दिन ही बचे हैं, क्योंकि लास्ट के एक आध दिन तो खैर कोई नहीं पढ़ता, लेकिन फिर भी ये जो चौदह दिन या बारह दिन जो आपके बचे हैं उसमें आप लोगों को अपने आप को पॉजिटिव रखने की ज़रूरत है। ध्यान ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करिए, जितना हो सके उतना रिवीजन करिए। नई चीज़ों को बिल्कुल भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जितना आपने पहले पढ़ा है वही सफिशिएंट है आपके एग्ज़ाम के लिए। साथ ही साथ आप ये सोच के चलिए कि आप फ्यूचर एसडीएम हैं, UPPCS 2023 में आपकी अपनी एक सीट पक्की है। जितना पॉजिटिव रहोगे, जितनी पॉजिटिव वाइब्स अपने आसपास फील करोगे, उतना ही पॉजिटिव आपका एग्ज़ाम भी जाना है। इसके अलावा यूपीपीसीएस की तरफ से आपके लिए जितना हो सकेगा हम करने को तैयार हैं। हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हमारे हर एक स्टूडेंट का सिलेक्शन UPPCS 2023 के इस परीक्षा में हो। देखिए, हमारी तरफ से हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपको भी हमारा साथ देना ज़रूरी है। अगर आपको हमारी तरफ से किसी भी हेल्प की ज़रूरत है, हम उसके लिए तैयार हैं। कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो, चाहे नेगेटिव वाइब्स आ रही हो, पढ़ने में कोई प्रॉब्लम आ रही हो, लास्ट टाइम पे आपको ऐसा लग रहा हो कि नहीं मुझे टेंशन हो रही है, मेरा एग्ज़ाम कैसा जाएगा, मैं कैसे कर पाऊँगा, तो इन सारी चीज़ों को छोड़ दीजिए। जितना पॉजिटिव रहोगे, जितना रिवीजन करोगे, उतना ही आपके एग्ज़ाम के लिए ज़रूरी है। करेंट अफेयर्स मैं आप लोगों को करा रही हूँ। प्रहार मैगजीन में से आपके बहुत सारे क्वेश्चन फंसेंगे, तो इस मैगजीन को, इस वीडियो को दो, तीन, चार जितना बार आप चाहो उसे रिवाइज़ कर सकते हो। हमारी टेस्ट सीरीज़ चल रही है, हमारी टेस्ट सीरीज़ से आप क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर सकते हो। जितना हो सके उतना क्वेश्चन लगाइए, जितना हो सके उतना रिवीजन करिए। याद रखिएगा, नई चीज़ें बिल्कुल नहीं पढ़नी है। अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, कमेंट बॉक्स में आप अपना, अपना जो प्रॉब्लम है उसे लिख सकते हो। हमारी टीम पूरी तरीके से कोशिश करेगी कि आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए। तो चलिए अब ना टाइम ख़राब करते हैं, अब शुरू करते हैं अपनी जनवरी 2023 की करंट अफेयर्स को। चलिए, तो पहला इसमें दे रखा है प्रहरी ऐप, जिसे अमित शाह के द्वारा सीमा सुरक्षा बल के लिए लॉन्च किया गया है। अब ये प्रहरी ऐप क्या है, तो देखिए प्रहरी ऐप के माध्यम से जवान अपने मोबाइल पर व्यक्तिगत जानकारी एवं आवास, आयुष्मान, केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल तथा अवकाश संबंधी जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो इसलिए आपके प्रहरी ऐप को अमित शाह जी के द्वारा लॉन्च किया गया है। दूसरा है आपका पश्चिम बंगाल की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का मार्ग हावड़ा न्यू जलपाईगुड़ी होगा। ठीक है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पश्चिम बंगाल में जो वंदे भारत एक्सप्रेस है उसका मार्ग क्या है, तो आप बता सकते हैं हावड़ा और न्यू जलपाईगुड़ी।
सेकंड है आप, इसके बाद नेक्स्ट है आपका गुरु गोविंद सिंह का कौन सा प्रकाश पर्व मनाया गया है? तो ये मनाया गया है आपका तीन सौ छप्पनवा और ये मनाया जाता है आपका 29 दिसंबर को, ठीक है। इसके बाद अगला है केंद्रीय गुप्तचर प्रशिक्षण संस्थान की आधारशिला किस राज्य में रखी गई है? तो ये रखी गई है आपके कर्नाटक में, याद रखिएगा। केंद्रीय गुप्तचर प्रशिक्षण संस्थान यानी कि CDTI को देवनहिल्ली कर्नाटक में कर्नाटक, महाराष्ट्र, गोवा और दमन दीव की फॉरेंसिक जांच की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए रखा गया है, यानी कि संस्थान को बनाया गया है। इसके बाद अगला है जुआरी ब्रिज आठ लेन का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है आपके गोवा में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है आपका राष्ट्र, ब्राज़ील के राष्ट्रपति चुने गए हैं लूला डी सिल्वा और इन्होंने स्थान लिया है बोल्सोनारो जी का। अगला है आपका दोनों विश्व युद्ध में भाग लेने वाले भारतीय सैनिकों के लिए ब्रिटिश इंडियन आर्मी स्मारक कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये किया गया है आपके स्कॉटलैंड यूके में। अगला है आपका उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर कौन है? तो ये है आपकी लक्ष्मी सिंह, जिनको गुरु जिनका जो कमिश्नरी है वो मिली है आपके गौतम बुद्ध नगर में। इसके बाद नेक्स्ट है आपका 108वीं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है आपके नागपुर में, जिसका थीम था महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं। अगला है यूरोपीय संघ की मुद्रा यूरो अपनाने वाला बीसवां देश कौन है? तो ये है आपका यूरोपीय देश क्रोएशिया। ओके, अगला क्वेश्चन, अगला आपका दे रखा है सियाचिन में पहली बार तैनात होने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी कौन है? तो ये हैं आपके शिवा चौहान। देखिए मैं हमेशा कहती हूँ अपने टेस्ट में जब डिस्कस कराया है तब भी और करंट अफेयर्स पढ़ा रही हूँ तब भी, हर वीडियो में आपको एक ही चीज़ कह रही हूँ कि जहाँ पर भी आपको पहला दिखाई दे जाए और महिला दिखाई दे जाए, ठीक है, वो क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं, ट्रेंड में रहते हैं और आपको वो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो इन चीज़ों पे स्पेशल अपना फोकस रखिएगा। अगला क्वेश्चन, अगला आपकी करंट दे रखी है मिशन 929 इलेक्ट्रॉन कॉम किस राज्य में प्रारंभ किया गया? तो ये किया गया है आपके त्रिपुरा में, ठीक है। ये चुनाव आयोग द्वारा मत प्रतिशतता को बढ़ाने के लिए इसे स्टार्ट किया गया है। साथ ही साथ इसके अलावा जो आपके मत प्रतिशतता को बढ़ाने के अलावा शांतिपूर्ण चुनाव कराने के लिए भी आयोग ने मिशन जीरो पोल वायलेंस भी शुरू किया है। अगला है आपका एनटीपीसी द्वारा पहली हरित हाइड्रोजन मिश्रण परियोजना कहाँ प्रारंभ की गई है? तो ये प्रारंभ की गई है आपके सूरत गुजरात में। आपके ये सूरत में जो आदित्य नगर है वहाँ के कवास टाउनशिप में इसको स्टार्ट किया गया है। अगला है स्मार्ट कार्यक्रम आयुर्वेद में वैज्ञानिक अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए। पूछा जा सकता है स्मार्ट कार्यक्रम किससे संबंधित है, तो ये संबंधित है आयुर्वेद में रिसर्च को इंक्रीज करने के लिए, ठीक है। ये scope of mainstreaming Ayurveda research in teaching professional द्वारा इसको शुरू किया गया है। अगला है आपका हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला देश कौन सा है? तो एशिया की बात करते हैं तो पहला देश चीन है, और अगर वर्ल्ड की बात करेंगे तो पहला देश है आपका जर्मनी। इसके बाद है अरुणाचल प्रदेश में सियोम पुल का उद्घाटन बीआरओ के द्वारा किया गया और ये रक्षा मंत्री यानी कि राजनाथ सिंह जी की मौजूदगी में इसको किया गया, यानी कि उन्होंने ही इसका उद्घाटन किया है। अगला है आपका जगह मिशन उड़ीसा का है। इस मिशन को यूएन वर्ल्ड हैबिटेट पुरस्कार भी मिला है। तो जगह मिशन क्या है? देखिए, जगह मिशन उड़ीसा सरकार द्वारा संचालित विश्व का सबसे बड़ा भूमि एवं झुग्गी उन्नयन कार्यक्रम है, जिसका उद्देश्य है झुग्गी वासियों के जीवन को सशक्त बनाना। इस मिशन के लिए उड़ीसा को 2023 में विश्व पर्यावरण पुरस्कार भी प्रदान किया गया है। अगला है आपका सुन्नी बांध जल विद्युत परियोजना कहाँ है? तो ये है आपके हिमाचल प्रदेश में। और जब भी परियोजनाओं की बात हो जाती है तो उससे संबंधित नदियों की बात ज़रूर होती है, तो याद रखिएगा सुन्नी जल बांध, सुन्नी बांध जल परियोजना जो है वो आपकी सतलज नदी पर है। इसके बाद है आपका वन्य जीव संरक्षण बांध, ये कहाँ है? तो ये आपका शुरू किया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा ब्लैक राइनो के संरक्षण के लिए। ओके, अगला है आपका पूर्वोत्तर राज्यों को समर्पित ऑक्टेव 2022 का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये आपके 2022 नहीं, आप इसको 2023 चलिए लेके चलिएगा। तो इसका उद्घाटन तमिलनाडु में किया गया है। तमिलनाडु के दक्षिण क्षेत्र केंद्र दक्षिण क्षेत्र संस्कृति केंद्र तंजावुर में राज्यपाल आर एन रवि के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। अगला है आपका यूएसए की पहली महिला सिख न्यायाधीश कौन बनी है? तो ये बनी है मनप्रीत मोनिका सिंह। ग्लोबल सिटी अभियान उत्तर प्रदेश, ठीक है, ग्लोबल सिटी अभियान कहाँ शुरू किया गया है? ये उत्तर प्रदेश में शुरू किया गया है, जिसका उद्देश्य है राज्य के शहरी क्षेत्रों को वैश्विक मानकों तक लाना, जिसमें शहरी सुविधाओं में सुधार, वायु गुणवत्ता, स्वच्छता और सौंदर्यकरण के साथ साथ उचित कचरा निपटान पर ध्यान देने और ध्यान दिया जाएगा। इस मिशन का इस मिशन को जो शुरू किया गया है, इसका जो उद्घाटन किया गया है, वो शहरी विकास और ऊर्जा मंत्री अरविंद कुमार शर्मा जी के द्वारा किया गया है। अगला है आपका छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो ये मनाया गया था हुबली कर्नाटक में, जिसका थीम था विकसित युवा विकसित भारत, और इसकी शुरुआत की गई थी नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, यानी कि नरेंद्र मोदी ने इस उत्सव का या इस महोत्सव का उद्घाटन किया था। युवा याद रखिएगा, बजट में युवा पर विशेष ध्यान दिया गया है, तो आप युवा से संबंधित भी क्वेश्चंस को, पॉइंट्स को अपने माइंड में रखिएगा। अगला है आपका पे रुपए सबसे तेज पेमेंट ऐप है, ठीक है, क्या है पे रुपए? सबसे तेज पेमेंट ऐप है। फिर है पीएम 2.5 में सबसे प्रदूषित शहर नई दिल्ली है और पीएम 10 में सबसे प्रदूषित शहर है आपका गाजियाबाद। अगला है आपका ऑस्ट्रेलिया के पब्लिक स्कूलों में शामिल होने वाली पहली भारतीय भाषा कौन सी है? तो वो है आपका पंजाबी। भारतीय भाषा की और भी है, लेकिन अभी जो फिलहाल में हुई है वो है आपका पंजाबी। अगला है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान कहाँ स्थित है? ये है आपका कोलकाता, पश्चिम बंगाल में। अमेरिका के मैरीलैंड की पहली भारतीय अमेरिकी महिला लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में किसने शपथ ली है? तो ये ली गई है अरुणा मिलर के द्वारा। Sultan Ahmed Al Jaber COP 28 के अध्यक्ष चुने गए हैं। ये आपके वैश्विक जलवायु वार्ता और यूएई में प्रस्तावित है, ठीक है। कॉप 28 काय के लिए आ, आ, क्या है या किस आ, वार्ता के लिए है? तो ये है आपके वैश्विक जलवायु वार्ता के लिए, और ये कहाँ होगी? ये यूएई में होगी। अगला है आपका बोस्निया की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है बोरजाना क्रिस्टो। अवनी चतुर्वेदी जो सुखोई विमान उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला पायलट बनी है। नोर्मा लुसिया पेना मैक्सिको के सुप्रीम कोर्ट में नियुक्त होने वाली पहली महिला राष्ट्रपति बनी है, ठीक है। इसके बाद अगला है best sustainable greenfield airport पुरस्कार मिला है new Goa Manohar international airport को। अगला है सातवां डिजिटल इंडिया अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है माइन मित्र को, जो digital initiative of for ease of doing business है, ठीक है। और ये इनको मिला है प्लेटिनम अवार्ड के तौर पर, ठीक है। प्लेटिनम अवार्ड की जो कैटेगरी है उसमें इनको मिला है और ये प्लेटिनम अवार्ड मिला है digital initiative of ease of doing के लिए उत्तर प्रदेश को, याद रखिएगा। इसके बाद अगला है मिस यूनिवर्स 2022 का पुरस्कार मिला है आर बॉनी ग्रेबियल यूएसए की हैं ये। नौवां अटल सम्मान पुरस्कार प्रभु चंद्र मिश्रा को मिला है साइंस एंड टेक के लिए। वैश्विक नेतृत्व के लिए पुरस्कार डी वाई चंद्रचूड़ जो भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं उनको दिया गया है। Five star eat right station ये दिया गया है प्रयागराज रेलवे स्टेशन और वाराणसी के कैंट रेलवे स्टेशन, यूपी के दो रेलवे स्टेशन हैं उनको ये दिया गया है, ठीक है। और ये फसाई द्वारा पोषण युक्त और स्वच्छ भोजन के लिए दिया जाता है। अगला है आपका अस्सीवां गोल्डन ग्लोब पुरस्कार आर आर आर, ये प्रथम भारतीय फिल्म है जिसके ओरिजिनल सॉन्ग नाटू नाटू के लिए इसको दिया गया है। साथ ही साथ ऑस्कर अवार्ड भी भारत के आर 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 मूवी को नाटू नाटू के लिए दिया गया है। ये दूसरा सॉन्ग है जिसको अवार्ड दिया गया है, इससे पहला जो था स्लम डॉग मिलेनियर का था उसको अवार्ड दिया गया था। इसके बाद अगला है आईसीसी award 2022, ICC men's one day cricketer of the year Babar Azam जो पाकिस्तान के हैं, इन्हें best cricketer of the year का अवार्ड दिया गया है। अगला है ICC men's T twenty cricket of the year का पुरस्कार सूर्य कुमार यादव को दिया गया है। नेक्स्ट है आपका ग्रीन रेलवे सर्टिफिकेशन प्राप्त करने वाला स्टेशन बना है आपका विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन। इसके बाद कुछ पुस्तकें दी गई हैं जिसमें अंबेडकर अ लाइफ जो कि शशि थरूर की है और मुख्यमंत्री की डायरी नंबर ज़ीरो वन, तो ये है आपकी हेमंत विश्व शर्मा की।
अगला है आपका सेवेंटी फोर्थ गणतंत्र दिवस। मुख्य अतिथि थे इसमें अब्देल फतेह अल सीसी जो इजिप्ट के थे और मिस्र का बैंड को पहल, पहली बार सम्मिलित हुआ है। ठीक है, याद रखिएगा पहली बार कौन सा बैंड विश्व जो विश्व के कौन से देश का पहला पहली बार बैंड शामिल हुआ है तो वो मिस्र का हुआ है और अब्देल फतेह अल सीसी को यहाँ का मुख्य जो अतिथि है चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस का वो मनाया गया था। साथ ही साथ जो झांकी पुरस्कार दिया जाता है उसमें पहला पुरस्कार उत्तर उत्तराखंड का था और तीसरा पुरस्कार जो था वो उत्तर प्रदेश का था और दूसरा पुरस्कार दिया गया था महाराष्ट्र को। इसके बाद अगला दे रखा है साइक्लोन ज़ीरो वन। ये कहाँ आया था? ये जो साइक्लोन ज़ीरो वन है ये संयुक्त सैन्य अभ्यास है भारत और मिस्र का। इसके बाद है कलवरी श्रेणी की पांचवी पनडुब्बी वागीर को मुंबई में नौसेना के गश्ते में शामिल कर लिया गया है। स्काई हॉक भारत का पहला 5G सक्षम ड्रोन है। स्काई हॉक क्या है? ड्रोन है 5G सक्षम। फिर है भारोस, भारत का पहला स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसे आईआईटी मद्रास के द्वारा निर्मित किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है L H S four seventy five. ये क्या है? तो ये एक पृथ्वी की तरह एक ग्रह है जिसे जेम्स वेब टेलीस्कोप के द्वारा खोजा गया है। इसके बाद है अगला जूस मिशन। ये ई एस ए यानी कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा बृहस्पति के ग्रहों के उपग्रहों के लिए स्टार्ट किया गया है। तो जूस मिशन का संबंध किससे है? बृहस्पति के ग्रह से, और ये किसने लॉन्च किया है? यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा। अगला है फुटबॉलर पेले, ब्राज़ील के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं जिनका अभी निधन हुआ है और ये तीन बार विश्व कप को जीतने वाले खिलाड़ी भी हैं। अगला है मांग देछू जल विद्युत परियोजना भारत और भूटान के बीच शुरू की गई है 2019 में। नेक्स्ट है आपका प्रज्वला चैलेंज। ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा ग्रामीण अर्थव्यवस्था में परिवर्तन हेतु इस चैलेंज को या इस मिशन को शुरू किया गया है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय ग्रीन हाइड्रोजन मिशन, जिसका लक्ष्य 2030 तक 5 मिलियन मीट्रिक टन हाइड्रोजन का उत्पादन करना है। नेक्स्ट है आपका निधि आपके निकट 2.0, ये ईपीएफओ द्वारा संचालित कार्यक्रम है। हम्पी कोनेरू भारत का आ, हम्पी कोनेरू जो है ये शतरंज चैंपियनशिप 2022 में रजत पुरस्कार प्राप्त किया है। ठीक है, अगला है ई वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 में फार्मूला ई रेस की मेजबानी कौन सा देश कर, कौन सा शहर करेगा? तो ये करेगा आपका हैदराबाद। खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 भोपाल मध्य प्रदेश में हुआ है और महाराष्ट्र को इसमें प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। एरो इंडिया प्रदर्शनी 2022 में बैंगलोर कर्नाटक में आयोजित की गई है। गंगा राष्ट्रीय गंगा परिषद की बैठक कोलकाता पश्चिम बंगाल में हुई है। भारत का पहला ऑनलाइन गेमिंग उत्कृष्टता केंद्र शिलोंग मेघालय में स्थापित है। सांसद खेल महोत्सव बस्ती उत्तर प्रदेश में हुआ है। चौदहवां विश्व मसाला कांग्रेस का आयोजन मुंबई में किया गया है।
इसके बाद है पूर्वोत्तर कृषि कुंभ का आयोजन मेघालय में हुआ है। अठारहवां विश्व संस्कृत सम्मेलन 2023 का आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया गया है। नेक्स्ट है आपका इंडिया के मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी रिपोर्ट 2022, जिसमें सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड है दिल्ली, उसके बाद फरीदाबाद और उसके बाद आता है उत्तर प्रदेश का गाजियाबाद। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में पहला स्थान जापान को है और भारत का स्थान है पिचासीवां। इसमें क्या होता है कि भारत जो है, जापान जो है, हेनले पासपोर्ट रिपोर्ट्स का इंडेक्स का मतलब ये होता है कि जापान की जो गुडविल है वो इतनी अच्छी है कि वो कई देशों में विश्व के कई देशों में जाकर बिना पासपोर्ट के घूम सकता है। ठीक है, उसका पासपोर्ट जो है वो वैल्यूएबल रहेगा। इसके बाद अगला है दुनिया के सबसे अमीर अभिनेता बने हैं, फर्स्ट नंबर पे हैं जेनी जेरी सेनफील्ड और शाहरुख खान जो कि भारत के हैं, उनका स्थान है चौथा। अगला है सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले एयरपोर्ट, प्रथम स्थान हेनरे हनेडा एयरपोर्ट टोक्यो जापान का है और दूसरा है कैंपेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बैंगलोर कर्नाटक का। इसके बाद अगला है कलसा बंदूरी पेयजल परियोजना जो कहाँ शुरू की गई है, कर्नाटक में शुरू की गई है। ठीक है, ये जो है महादई नदी के ऊपर इस परियोजना को शुरुआत किया गया था। कर्नाटक में इस, ये परियोजना पहले से शुरू थी, लेकिन कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र में ये विवाद का विषय रहा है। अब जाकर कर्नाटक के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने दोबारा इस परियोजना को शुरू किया है और इसका उद्देश्य रहेगा सूखाग्रस्त शहरों को पानी प्रोवाइड कराना। ठीक है, तो याद रखिएगा कलसा बंदूरी परियोजना किसके ऊपर है, तो ये महादई नदी के ऊपर है। अगला है आपका मई 2023 तक 100% सीवेज सुविधा देने वाला भारत का पहला शहर होगा आपका हैदराबाद। मिशन 929 चुनाव आयोग द्वारा त्रिपुरा में वोटिंग प्रतिशत बढ़ाने के लिए लॉन्च किया गया है। पहला 54 स्टारलिंक वी 2.0 उपग्रह प्रक्षेपित करने वाली एजेंसी है आपकी स्पेस एक्स। भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन मेट्रो सेवा शुरू की जाएगी कोलकाता पश्चिम बंगाल में। संविधान पार्क का उद्घाटन किया गया है राजस्थान में, जिसे किया है आपके द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा। जी ट्वेंटी की पहली बैठक आयोजित होगी पुडुचेरी में। अगला है आपका कालाजार मुक्त भारत का लक्ष्य 2023 तक है। ये परजीवी से होने वाला रोग है, इसमें प्लीहा प्रवाहित होता है। आईजीआरएस रैंकिंग में भारत को पहला, भारत का जो रैंकिंग है उसमें पहला स्थान मिला है उत्तर प्रदेश के सोनभद्र को। इसके बाद अगला है स्वास्थ्य कॉन 2023 का आयोजन अहमदाबाद गुजरात में किया गया है। मधुमक्खियों के लिए पहला टीका देने वाला देश बना है यूएसए। इसके बाद नेक्स्ट है सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन इंदौर मध्य प्रदेश में आयोजित हुआ है, जिसमें मुख्य जो अतिथि हैं वो मोहम्मद इरफान अली जो गुआना के राष्ट्रपति हैं और विशिष्ट अतिथि के तौर पर सूरीनाम के चंद्रिका प्रसाद संतोषी ने भाग लिया है।
इसके बाद अगले हैं पहले national genome editing and training centre का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये है आपके पंजाब के मोहाली में। ग्लोबल सिटी अभियान उत्तर प्रदेश में चलाया जा रहा है। सबसे ज़्यादा एफडीआई प्राप्त करने वाला राज्य है कर्नाटक 2021 और 22 के डाटा के अनुसार। अगला है देश का पहला संविधान साक्षर जिला कोल्लम केरल में बना है। राष्ट्रीय खादी उत्सव 2023 का आयोजन भोपाल में किया गया है। बीआरओ की पहली महिला अधिकारी जो विदेशी योजना हेतु तैनात की गई हैं वो है आपकी सुरभि जखमोला। अगला है आपका अंधता नियंत्रण पर पॉलिसी चलाने वाला राज्य है आपका राजस्थान। इसके बाद अगले पर चलते हैं आपका दिसंबर 2022 के करंट भी देख लेते हैं। तो पहला है आपका बनारस में कस्तूरी कॉटन की ब्रांडिंग हेतु टैक्स प्रोसेल और सीसीआई के मध्य समझौता हुआ है। तो देखिए बनारस कस्तूरी कॉटन जिसे आप कप, भारतीय कपास भी कह सकते हैं, इसके ब्रांडिंग के लिए टैक्स प्रोसेल यानी the cotton textile export promotion council और कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के मध्य समझौता किया गया है। अगला है आपका प्रोजेक्ट वाणी, पूरे भारत से भाषा के नमूनों को एकत्र करने हेतु, ठीक है, करने हेतु एआई पर आधारित एक प्रोजेक्ट है जिसे गूगल और आईआईएससी ने स्थापित किया, यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस और गूगल का जो गूगल के सहयोग से ये किया जा रहा है प्रोजेक्ट वाणी। तो प्रोजेक्ट वाणी से संबंधित आपसे पूछा जा सकता है ये क्या है, तो ये भारत के भाषा से नमूने, भारत की जो भाषाएं हैं उनके नमूनों को एकत्रित किया जाएगा। इससे क्या होगा कि जो भारत की जितनी भी भाषाएं हैं उनका जो अस्तित्व है वो लंबे समय तक या उस अस्तित्व को अक्षुण्ण बनाया जा सकता है। अगला है आपका table tennis federation of India की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है, तो वो बनी है मेघना अहलावत। मिसेज वर्ल्ड 2022 सरगम कौशल जम्मू कश्मीर लॉस वेगास की हैं। PETA India person person of the year 2022 से सम्मानित किया गया है सोनाक्षी सिन्हा को। साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2022 जो मिला है वो मिला है बद्री नारायण जी को हिंदी कविता के लिए, इनकी कविता तुमड़ी के शब्द के लिए इनको दिया गया है। दूसरा अनुराधा राय जी को मिला है इनके अंग्रेजी उपन्यास on the life we never lived के लिए। अगला है आपका time person of the year 2022 जो मिला है वो है व्लादिमीर जेलेंस्की जो यूक्रेन के प्रधानमंत्री हैं, ठीक है, ये यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं, उनको ये दिया गया है। अगला है गुड गवर्नेंस अवार्ड सुशासन पुरस्कार योजना आरंभ करने वाला भारतीय राज्य हरियाणा है जो 25 दिसंबर सुशासन दिवस मनाया जाता है अटल बिहारी जी के जन्म दिवस के रूप में, और 26 दिसंबर वीर बाल दिवस मनाया जाता है गुरु गोविंद सिंह जी के पुत्रों की याद में। अगला है भारत का रेडियो टेलीस्कोप सारस कर्नाटक में स्थापित किया गया है। यूएई का पहला चंद्रमा मिशन चंद्रयान राशिद को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया है, ठीक है।
इसके बाद है सिंधुजा वन आईआईटी मद्रास तमिलनाडु तट पर स्थित है। ये समुद्री तरंगों से ऊर्जा को एकत्रित करके बिजली उत्पन्न कर सकता है, ठीक है। अगला है आपका किस संस्थान ने कम लागत वाले कृत्रिम हृदय को तैयार किया है? तो ये किया है आपके आईआईटी कानपुर ने। इसके अलावा खुद का अंतरिक्ष स्टेशन बनाने वाला पहला देश बना है आपका चीन। विजय हजारे ट्रॉफी के विजेता सौराष्ट्र महाराष्ट्र को हराकर बना है। आर गायकवाड़ ने एक ओवर में सात छक्के इसमें लगाए थे। नौवां pro kabaddi league pink panthers ने जीता है। स्पोर्ट्स साइंस सेंटर खेल विज्ञान केंद्र का उद्घाटन कर्नाटक में किया गया है। राष्ट्रीय युवा महोत्सव 12 जनवरी को मनाया जाता है, जो कि हुबली और कर्नाटक में आयोजित हुआ था। जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन मॉन्ट्रियल कनाडा में हुआ है, जिसे नमामि गंगे 2014 को को प्रोत्साहित किया गया है। आठवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव भोपाल में आयोजित किया गया। सत्रहवां एशियाई प्रशांत क्षेत्रीय बैठक सिंगापुर में आईएलओ द्वारा आयोजित की गई। इसके बाद अगला है विश्व की सब सौ सबसे शक्तिशाली महिलाएँ, जिसमें विश्व में अगर बात की जाए तो उर्सुला वॉन डेन लेपेन और भारत के निर्मला सीतारमण जी को पुरस्कार पुरस्कृत किया गया है। उच्चतम मातृ मृत्यु दर वाले राज्यों में असम 195 पर है, मध्य प्रदेश 173 पर और उत्तर प्रदेश याद रखिएगा 167 पर है। भारत में सबसे अमीर जो हैं उसमें पुरुष में गौतम अडानी है और महिलाओं में सावित्री जिंदल जी हैं। सामाजिक प्रगति रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश निम्न सामाजिक प्रगति पर है और टीयर फाइव में इसको रखा गया है। World cost of living index में पहला स्थान न्यूयॉर्क और सिंगापुर को है और दूसरा स्थान है तेल अवीव को। ग्यारहवां ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स 2022 में पहला स्थान फिनलैंड का है और इंडिया का स्थान है सिक्सटी एट्थ। सबसे ज़्यादा पासपोर्ट धारक राज्य है केरल, उसके बाद महाराष्ट्र, फिर तमिलनाडु और यूपी। विश्व के सबसे अमीर व्यक्तियों में पहला स्थान है बर्नार्ड अर्नोल्ड का और दूसरा है एलन मस्क का। अगला है अग्निकुल कॉस्मोस कंपनी ने श्रीहरिकोटा में भारत का पहला निजी रॉकेट लॉन्च पैड विकसित किया है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका नई चेतना जेंडर अभियान की शुरुआत ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा की गई है। यूपी के पहली महिला पुलिस कमिश्नर लक्ष्मी सिंह है, जिन्हें गौतम बुद्ध नगर में पोस्टेड किया गया है। 2018 से 2022 के दौरान भारत का मातृ मृत्यु दर 97 हुआ है, पहले 130 था। सबसे कम केरल का है, फिर महाराष्ट्र है और फिर उसके बाद है आपका तेलंगाना। किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में पहली बार जनजातीय शीतकालीन महोत्सव का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया आपके जम्मू कश्मीर में। अगला है आपका पहला राष्ट्रीय सुरक्षा शिखर सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये आपका किया गया है चेन्नई में।
किस यूनियन टेरिटरी में देश का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय योग केंद्र खोला गया है? तो वो है आपके जम्मू कश्मीर में। दिव्यांग विभाग स्थापित करने वाला राज्य बना है महाराष्ट्र। एकनाथ शिंदे जो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने इसको स्थापित किया है। गोल्ड एटीएम स्थापित करने वाला पहला राज्य आपका तेलंगाना हैदराबाद है। बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन फिजी देश में हुआ है। चक्रवात तुफ चक्रवाती तूफान मंडूस बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न हुआ है, जिसका नामकरण यूएई के द्वारा दिया गया है। अगला है आपका मधुमेह के लिए वैश्विक राजदूत नियुक्त किया गया है शेख हसीना को। यूएनएफसीसी कॉप 27 का आयोजन शेख अल शर्म अल शेख इजिप्ट के द्वारा किया गया है। कॉप पंद्रह सीबीडी कॉप पंद्रह मॉन्ट्रियल कनाडा में होगा। इसके बाद अगला है सिटीज़ कॉप नाइनटीन पनामा में आयोजित किया जाएगा। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना स्ट्रीट वेंडर्स वन एक जुलाई 2020 को अब मार्च 2024 तक इसकी अवधि को बढ़ा दिया गया है। खुद का जलवायु परिवर्तन मिशन आरंभ करने वाला पहला राज्य बना है आपका तमिलनाडु। नौवीं राष्ट्रीय पार्टी आपकी आम आदमी पार्टी बन गई है और इस बार आम आदमी पार्टी के साथ तीन पार्टियों को राष्ट्रीय पार्टी के दर्जे को समाप्त किया गया है, ठीक है। इसके बाद अगला है जापान का हुकुट आर आई स्पेस ने विश्व का पहला कॉमर्शियल मून लैंडर लॉन्च किया है, यह है आपका मिशन मून। इसके बाद किस राज्य को टीबी नियंत्रण कार्यक्रम के लिए पुरस्कृत किया गया है? ये है आपका मेघालय। गृह प्रवेश कार्यक्रम की शुरुआत त्रिपुरा में की गई है पीएम मोदी जी के द्वारा। इंडियन नेवी में शामिल होने वाली पांचवीं स्कॉर्पियन पनडुब्बी का नाम है आईएनएस वागीर। उनाकोटी रॉक कट मूर्तियाँ किस राज्य में स्थापित की गई हैं? किस राज्य में है? तो यह है आपके त्रिपुरा में। बालनगर मोडेरा गुजरात यूनेस्को <clears throat> के टेंटेटिव लिस्ट में शामिल है। कुल 52 साइट्स इसमें हैं। इसके बाद है अगला कांके सुथाई बंदरगाह भारत के पुडुचेरी में श्रीलंका के मध्य सेवा का आरंभ हुआ है। ठीक है, कांके सेताई बंदरगाह के से भारत और श्रीलंका के बीच जो है वो नौका का आवाजाहन शुरू हुआ है। ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स भारत ने यूएन के पीस कीपर हेतु इसे लॉन्च किया है। भारत के द्वारा लॉन्च किया गया है, जिसमें आपका यूएन के जितने भी देश हैं उनके बीच ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स की जो योजना है उसे स्टार्ट किया गया है। अगला है उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ में टीबी उन्मूलन परियोजना की शुरुआत आईओसी के द्वारा की गई है। टीबी मुक्त भारत का अभियान जो है वो सितंबर 2022 से शुरू हुआ है और 2025 तक टीबी मुक्त राष्ट्र बनाना हमारा लक्ष्य है। अगला है आपका किस देश के साथ भारत ने करेंसी स्वैप एग्रीमेंट किया है? तो ये किया है मालदीव के द्वारा। करेंसी स्वैप का मतलब होता है मुद्रा का, मुद्रा की अदला बदली कर लेना, ठीक है। इसके बाद है नाबार्ड के नए अध्यक्ष बने हैं, जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं वो है आपके Shaji KV. Mopa international airport कहाँ है? गोवा में है। ये मनोहर पारिकर जी के नाम पर मनोहर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट है।
अगला है आपका Donyi Polo international airport Arunachal Pradesh में है। भारत और किस देश के बीच आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता दिसंबर 2022 से लागू हुआ है? तो ये हुआ है आपके भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच। माउंट मेरापी और सुमेरु जल ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? ये इंडोनेशिया में स्थित है। दीना बाल बोलू दीना बोलुआर्टे पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। नौवां विश्व आयुर्वेद कांग्रेस या आ, और आरोग्य एक्सपो 2022 का आयोजन पणजी गोवा में किया गया है। राज्यसभा के इतिहास में उपाध्यक्ष पैनल में शामिल होने वाली पहली महिला सदस्य है आपकी पीटी उषा। अगला है आपका भारतीयों के लिए वीज़ा मुक्त प्रवेश खत्म करने वाला यूरोपीय देश बना है आपका सर्बिया। प्रो कबड्डी लीग 2022 की विजेता हैं जयपुर के पिंक पैंथर्स। साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2022 में हिंदी में मिला है बद्री नारायण जी को। तीसवां एकलव्य पुरस्कार 2022 मिला है स्वाति सिंह को। ठीक है, अगला है आपका वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट शुरू करने वाला उत्तर प्रदेश राज्य है। ये आपके वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत किया गया है। ठीक है, जिस तरह वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है उसी तरह वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट्स की योजना भी है, जो कार्यक्रम है वो भी उत्तर प्रदेश के द्वारा शुरू किया गया है। अगला है नौसेना अभ्यास संगम भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा शुरू किया गया है। लोकपाल विधेयक 2022 पारित करने वाला पहला भारतीय राज्य बना है महाराष्ट्र। दुनिया के पहले कार्बन बॉर्डर टैरिफ पर किस संगठन ने हस्ताक्षर किए हैं? ये किया आपके यूरोपीय यूनियन के द्वारा। हेल्थ केयर तक आसान पहुंच के लिए एशिया का पहला ड्रोन डिलीवरी हब किस किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया या किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया? तो ये किया आपके मेघालय ने। स्वॉट मिशन एंड नासा द्वारा धरती पर मौजूद पानी के सर्वेक्षण के लिए किया गया है। ये स्वॉट मिशन की कभी-कभी फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है। तो सरफेस वाटर ओशन टोपोग्राफी है जिसे नासा के द्वारा शुरू किया गया है धरती पर मौजूद पानी का सर्वेक्षण करने के लिए। नेपाल के नए प्रधानमंत्री बने हैं पुष्प कमल दहल प्रचंड। ठीक है, इसके अलावा यूपी पीसीएस की तरफ से एक्सप्रेस बैच है, पंद्रह दिन बचे हैं आपके लिए। अगर आप उसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगला है आपका नवंबर 2022, भारत का यूपीआई अपनाने वाला पहला देश बना है नेपाल। वर्ल्ड लाइन फ्रांसीसी कंपनी ने पूरे यूरोप में भारतीय भुगतान प्रणाली का विस्तार करने के लिए एनपीसीआई से समझौता किया है। इसके बाद अगला है आपका CEPA India versus UAE के तहत सर्वाधिक सोना आयात करने वाला पहला भारतीय आभूषण ब्रांड है मालाबार गोल्ड एंड डायमंड्स। ठीक है, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट के तहत मालाबार गोल्ड डायमंड्स के साथ ये समझौता किया गया है। इसके बाद अगला है grow green go green initiative के तहत भारतीय सेना के लिए दिल्ली में ईवीएस के लिए नई चार्जिंग यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए नई चार्जिंग स्टेशन कौन स्थापित करेगा? तो ये किया जाएगा टाटा पावर के द्वारा। लेनो ले, निलोटिनिब है क्या है ये? तो ये कैंसर की दवाई है। राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय अहमदाबाद डोपिंग के खतरे को रोकने हेतु आहार पूरक परीक्षण सुविधा स्थापित करेगा। कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड किसके द्वारा दे, आ, किसके लिए देश का पहला स्वदेशी हाइड्रोजन ईंधन सेल कटेमरैन पोत बनाएगा? तो ये बनाएगा आपके बनारस के लिए। Free economic corporation and trade agreement हुआ है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच। सृजन पोर्टल रक्षा मंत्रालय के द्वारा रक्षा मंत्रालय के द्वारा आयोजित किया गया है या बनाया गया है स्वदेशीकरण को बढ़ावा देने के लिए। Precision product private limited Ghaziabad नामक गाजियाबाद की कंपनी है जो सुखोई विमान के कलपुर्जों का निर्माण करेगी। इसके बाद अगला है स्वेज नहर मिस्र आर्थिक क्षेत्र में कौन सी भारतीय कंपनी हरित हाइड्रोजन संयंत्र को स्थापित करेगी? तो ये किया जाएगा रिन्यू पावर के द्वारा। इसके बाद कुछ नियुक्तियाँ हुई हैं वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं लूला डा सिल्वा, ये ब्राज़ील के राष्ट्रपति बने हैं। माता अमृतानंदमयी अम्मा जिन्हें सी ट्वेंटी का अध्यक्ष बनाया गया है। लियोनस मेसी जो बाईजूस के ग्लोबल एम्बेसडर बने हैं। डॉक्टर जी हेमप्रभा ये I C A R S B Coimbatore में निर्माण कोयम्बटूर में इनको रखा गया है या इनको नियुक्ति दी गई है। अगला है आपका इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के नए अध्यक्ष हैं आपके तैयब इकराम जी। ऋतुराज अवस्थी बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष बने हैं। मोरा हेली हेली पहली समलैंगिक अमेरिकी गवर्नर महिला हैं। सीमा धुलिया और एनी इब्राहिम सीआरपीएफ में आईजी नियुक्त होने वाली पहली भारतीय लेडीज़ हैं। इसके बाद अगला है आपका डी वाई चंद्रचूड़ पचासवें सीजीआई बने हैं, जिनको 10 नवंबर 2024 तक के लिए इनका कार्यकाल है। अगला है आपका अरुणा मिलर, मैरीलैंड यूएस में लेफ्टिनेंट गवर्नर का पद संभालने वाली पहली भारतीय महिला है। ग्रेग बार्केल आईसीसी के अध्यक्ष हैं। नताशा पार्क मूसा स्लोवे स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। डॉक्टर सीवी आनंद बोस पश्चिम बंगाल के नए राज्यपाल नियुक्त किए गए हैं। PT Usha Indian Olympic Association की सोलहवीं अध्यक्ष नियुक्त की गई हैं। नब्बेवां इंटरपोल महासभा की मेजबानी भारत नई दिल्ली के द्वारा किया जाएगा। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत का स्थान 107वां है। कैसे है ये नहीं पता, लेकिन 107वां इसका स्थान है। अगला है भारत का पहला केबल सह निलंबन पुल किस नदी पर बनाया जाएगा? तो ये बनाया जा रहा है कृष्णा नदी, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बीच। स्लेंडर लोरिस आईयूसीएन के अनुसार लुप्त प्राय जानवर के लिए भारत के किस राज्य में देश का पहला अभ्यारण्य अधिसूचित किया गया है? तो ये है आपके तमिलनाडु में। एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का उद्घाटन कहाँ किया जा रहा है? तो ये है आपके पंजाब में। तीन दिन का तीन दिवसीय वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन की मेजबानी बांग्लादेश के द्वारा की जा रही है। Mission life life of environment COP twenty six Glasgow में आयोजित किया। ये गुजरात में इसका प्रधानमंत्री जी के द्वारा प्रारंभ किया गया है। <clears throat> अगला है आपका वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का आयोजन मुंबई में किया गया है। काशी तमिल सम्मेलन का आयोजन, संगम का जो आयोजन है वो शिक्षा मंत्रालय द्वारा बीएचयू और आईआईटी मद्रास के द्वारा किया गया है। प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन से पुरस्कृत होने वाला राज्य है आपका उत्तर प्रदेश। टाइगर ट्रम्प सेना अभ्यास भारत और यूएसए की तीनों सेनाओं को शामिल करके किया जा रहा है। भारत का पहला माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम का उद्घाटन मुंबई में किया गया है। सितरंग चक्रवात बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न है और थाईलैंड के द्वारा इसका नामकरण किया गया है। अगला है पहला अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस तीन नवंबर को मनाया गया। निवेशक दीदी पहल आईपीपी के द्वारा की गई है। भारत का सबसे बड़ा एवं सबसे ऊँचा पवन टरबाइन स्थापित करने किया गया है गुजरात में। सबसे लंबी यात्रा ट्रेन का संचालन किया गया है स्विट्जरलैंड में। मोहम्मद इरफान अली गुआना के राष्ट्रपति, ये सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस के मुख्य अतिथि होंगे। तोखू इमोंग बर्ड काउंट का आयोजन नागालैंड में किया गया है। अब है आपका मोना लोआ सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ पर स्थित है? तो ये है आपके यूएई में, यूएसए के हवाई द्वीप में स्थित है। ठीक है, मोना लोआ हवाई द्वीप यूएसए में है। विश्व की पहली वैदिक घड़ी कहाँ लगाई जाएगी? तो ये लगाई जाएगी उज्जैन मध्य प्रदेश में। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन उत्तर प्रदेश में किया जाएगा। बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार डॉक्टर माधव हाड़ा को दिया गया है। दूसरी बिम्स्टेक कृषि मंत्रियों की बैठक की मेजबानी भारत के द्वारा की जाएगी। कॉप 27 का आयोजन शर्म अल शेख मिस्र के द्वारा किया जाएगा। भारतीय जैविक डेटा केंद्र का का उद्घाटन फरीदाबाद हरियाणा में किया जाएगा। राज्य भर में सोने की एक समान कीमत लागू करने वाला देश का पहला राज्य बना है आपका Kerala. Statue of prosperity Bangalore Karnataka में है। ठीक ठीक है, ये श्री नाड प्रभु कैंपे गौड़े के लिए स्थापित की गई है। एशियान आसियान का ग्यारहवां सदस्य बना है ईस्ट तिमोर। भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ बनाया गया है? ये है आपका चेन्नई में। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कुरुक्षेत्र हरियाणा में आयोजित किया गया। पेसा कानून लागू करने वाला राज्य मध्य प्रदेश है। 1996 में पेशा कानून आया था। भारतीय ओलंपिक संघ के एथलीट आयोग के अध्यक्ष किसे चुना गया है? मैरी कॉम को। विश्व पहली विश्व मीडिया कांग्रेस का आयोजन किया गया है अबू धाबी यूएई में। अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट 2022 का आयोजन किया गया है मिजोरम में। एक ट्रिलियन डॉलर का नुकसान पाने वाली दुनिया की पहली सार्वजनिक कंपनी कौन है? तो ये है आपकी अमेजन। मॉस्को प्रारूप पर वार्ता भारत और रूस ईरान के बीच अफगानिस्तान में स्थिति सुधारने के लिए की गई है। कोविड 19 के बाद सर्वाधिक नई कंपनी खोलने वाले राज्य बने हैं महाराष्ट्र और यूपी। अगला है जल जीवन रैंकिंग में सर्वोच्च स्थान सब मिला है आपके शाहजहांपुर उत्तर प्रदेश को। भारत में भारत का सबसे बड़ा उर्वरक आपूर्तिकर्ता देश है। रूस पहले नंबर पर है, ठीक है, और अब इससे पहले चीन था, तो वर्तमान में रूस है आपके पहले नंबर पे और उससे पहले चीन था। साल 2022 का चैंपियन ऑफ द अर्थ पुरस्कार मिला है डॉक्टर पूर्णिमा देवी बर्मन को, ठीक है। आईटीटीएफ में चुने जाने वाले भारतीय हैं अचंता शरत अचंता शरत कमल और टेबल टेनिस प्लेयर हैं। इन्होंने खेल रत्न पुरस्कार भी प्राप्त किया है, इन्हें ध्यानचंद पुरस्कार भी मिल चुका है। भार एवं माप की अंतर्राष्ट्रीय समिति का सदस्य किस भारतीय को चुना गया है? तो ये आपके प्रोफेसर वेणुगोपाल अचंता जी को चुना गया है। भारत में होने वाली पहली जी ट्वेंटी शेरपा बैठक की मेज़बानी कौन सा राज्य करेगा? ये किया जाएगा उदयपुर राजस्थान के द्वारा किया गया है। चार से सात दिसंबर को अमिताभ कांत इसके अध्यक्ष थे। इसके बाद है एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का उद्घाटन किया जाए, किया है आपके पंजाब में। इसके बाद नेक्स्ट है आपका डेविस कप विजेता कनाडा ऑस्ट्रेलिया को हराकर बना है। कमचटका प्रायद्वीप रूस में है जो ज्वालामुखी उद्गार क्षेत्र है। जलवायु परिवर्तन सूचकांक में इंडिया की रैंक आठवीं है। बाजरा मिशन असम में शुरू किया गया है और जी सेवन की जलवायु परिवर्तन संबंधी योजना कॉप ट्वेंटी सेवन का आयोजन ग्लोबल शीट के द्वारा किया गया। अगला है आपका <clears throat> नेक्स्ट हम आ जाते हैं अक्टूबर 2022 के लिए। एशियन पाम ऑयल संधि आगरा में आयोजित की गई है, जो कि उत्तर प्रदेश में ये पाँच सदस्य देशों की संधि है, जिसमें भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और नेपाल शामिल हैं। इसराइल और लेबनान के बीच यूएसए के सहयोग से एक ऐतिहासिक समुद्री समझौता किया गया है। हनी माधु हवाई अड्डा परियोजना, विकास परियोजना मालदीव के द्वारा चलाई जा रही है। ये भारत और मालदीव में 2024 तक तैयार होने वाले, होने में भारत इसका सहयोग करेगा। अगला है डॉक्टर विवेक मूर्ति WHO के कार्यकारी बोर्ड में अमेरिकी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किए गए हैं। पंकज त्रिपाठी को इलेक्शन कमीशन के द्वारा नेशनल आइकॉन चुना गया है। रोजर बिन्नी बीसीसीआई के छत्तीसवें अध्यक्ष बने हैं। अब्दुल लतीफ़ राशिद इराक के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। डी वाई चंद्रचूड़ को भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश के तौर पर चुना गया है। बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार डॉक्टर माधव हाड़ा रचना जी को मिला है, जो पचरंग चोला पहर सखीरी के लिए दिया गया है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में इंदौर ने छठी बार इस पुरस्कार को जीता है। लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार जो बाइडन के द्वारा विवेक लाल को दिया गया है, जो जनरल एटॉमिक्स के सीईओ हैं यूएसए में। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट पुरस्कार पर आ जाते हैं। भौतिकी में नोबल पुरस्कार मिला है एलन आस्पेट को, जॉन एफ क्लासर को और एटान जिलिंगर को। इसके बाद रसायन में जो नोबल पुरस्कार मिला गया है कैरोलिन मार्टिन मेल्डॉल और के वेरी शार्पलेस को। इसकी ट्रिक भी दे रखी है के एम के और ए जे ए। इसके बाद अगला है आपका साहित्य में नोबल पुरस्कार मिला गया है एनी एर्नॉक्स को। शांति का नोबल पुरस्कार मिला है एलिस बयालीस बियाली यात्सिकी बेलारूस के मेमोरियल जो रूस में है और centre for civil liberties Ukraine के लिए।
मेडिसिन में नोबेल पुरस्कार मिला है स्वांतो पाबो को, जो स्वीडन के हैं। राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार 2021-22 आईआईटी मद्रास को दिया गया है। अगला है आपका वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? हैदराबाद को। बुकर पुरस्कार 2022 शेहान करुणा तिलका जो श्रीलंका के हैं उन्हें दिया गया है। बेलॉन डी और पुरस्कार 2022 जो मिला है वो करीम बेंजेमा रियल मैड्रिड को दिया गया है। प्रधानमंत्री आवास योजना में शहरी में 2021 में यूपी, मध्य प्रदेश और तमिलनाडु शीर्ष पर थे। ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिनिकॉय थुंडीथट लक्षद्वीप। कदनत कदमत तट भारत के अब तक के 12 तट जो हैं जिन्हें ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया जा चुका है, ठीक है। Lata a life in music के लेखक हैं आपकी यतीन्द्र मिश्रा। भारतीय वायुसेना में शामिल होने वाले स्वदेशी लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर का नाम है आपका प्रचंड। भारत की पहली स्वदेशी स्ट्रैटेजिक स्ट्राइक न्यूक्लियर सबमरीन का नाम है आईएनए अरिहंत। अगला है आपका बारहवां डेफ एक्सपो 2022 का आयोजन गांधीनगर गुजरात में किया गया और इसकी थीम है पाथ टू प्राइड। अगला है आपका अब तक का इसरो का सबसे भारी रॉकेट का नाम श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में लॉन्च किया गया, जो है आपका L V M three M two. अगला है आपका टाइगर ट्राम्फ ट्रायम्फ अभ्यास भारत और यूएसए के बीच आयोजित किया गया है, जो हुआ था आपके विशाखापट्टनम में। राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष बनी है। राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष बनी है जयंती पटनायक। दो बार बुकर पुरस्कार प्राप्त करने वाली महिला है हिलेरी मेंटल। पीएम डिवाइड योजना उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए स्टार्ट की गई है। मिशन लाइफ कॉप ट्वेंटी सिक्स ग्लासगो में होगा। ये भारत द्वारा पहल से शुरू किया गया है। मिशन लाइफ का लक्ष्य है 2028 तक भारत के सभी गांवों और स्थानीय निकायों में कम से कम 80 प्रतिशत पर्यावरण के अनुकूल बनाना। एशियाई शीतकालीन खेलों का आयोजन सऊदी अरब में किया गया, 2029 में होगा ये। सैंतीसवां नेशनल गेम्स 2023 का आयोजन गोवा में किया जा रहा है। पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन मध्य प्रदेश में हुआ है। आईएसएसएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले भारतीय प्लेयर हैं रुद्राक्ष बाला साहेब पाटिल। ये 10 मीटर के एयर राइफल पर इनको मिला है। छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 का आयोजन किस शहर में या किस राज्य में हुआ है? तो यह अहमदाबाद गुजरात में हुआ है। दो स्वदेशी खेल मलखम्ब योगासन को शामिल किया गया है। महाराष्ट्र को पहली रैंक मिली है और उत्तर प्रदेश की रैंक आठवीं रही है। इंडियन रोड कांग्रेस का आयोजन लखनऊ में किया है नितिन गडकरी जी की उपस्थिति में। नौवां विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आयोग एक्सपो का आयोजन पणजी गोवा में किया जा रहा है। इसके बाद है चौथी हेलो हेली इंडिया समिट की बैठक की गई है जम्मू कश्मीर श्रीनगर में। ग्लोबल यूथ क्लाइमेट समिट का आयोजन बांग्लादेश में किया गया है। प्रधानमंत्री किसान सम्मेलन आपका 2022 हुआ है नई दिल्ली में। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 में पहली रैंक है आपकी स्विट्जरलैंड की और भारत की रैंक है चालीसवीं। इंडिया टूरिस्ट स्टैटिक रिपोर्ट में, स्टैटिक्स रिपोर्ट में घरेलू में अगर बात करते हैं तो तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश है। विदेशी में अगर बात की जाएगी तो पंजाब और महाराष्ट्र है।
अगला है आपका भारत की पहली डिजिटल रूप से साक्षर पंचायत बनी है पुल्लमपारा, केरल। मुख्यमंत्री डेयरी प्लस योजना की शुरुआत की है मध्य प्रदेश सरकार ने। टाइम हंड्रेड नेक्स्ट की सूची में शामिल होने वाले एकमात्र भारतीय हैं आपके आकाश अंबानी। इसके बाद अगला है तेरहवें फिक्की फिक्की वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है। शांति और अहिंसा विभाग को गठित करने की मंजूरी दी गई है राजस्थान सरकार के द्वारा। यूएनएसडीजी एक्शन कार्यक्रम में चेंज मेकर पुरस्कार से सम्मानित हुई हैं सृष्टि बख्शी। फीबा महिला बास्केटबॉल विश्व कप 2022 का खिताब जीता है अमेरिका ने। युवा 2.0 किस क्षेत्र से संबंधित है? ये युवा लेखकों के मार्गदर्शन और सहायता हेतु शिक्षा मंत्रालय की पहल है। यूएनएचसीआर के नौ नान सेना या नौसेना शरणार्थी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है एंजेला मार्केल जो जर्मनी की है। दुनिया में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता देश बना है आपका भारत। व्यास सम्मान से किसको सम्मानित किया गया है? ये किया गया असगर वजाहत को, जो महाबली नाटक हेतु इनको सम्मानित किया गया है। राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाया जाता है पाँच अक्टूबर को। अगला है गति शक्ति पोर्टल लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य है आपका गुजरात। ईरानी कप 2022 का खिताब किसने जीता है? ये जीता है शेष भारत ने मध्य प्रदेश को हराकर। एंटी डस्ट का अभियान किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश को ने प्रारंभ किया है? तो ये किया है नई दिल्ली ने। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी सभा का आयोजन नई दिल्ली में किया गया। किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी ने अपनी तरह के पहला पक्षी महोत्सव शुरू किया है जम्मू कश्मीर में? छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में योगा कौन योगासन में स्वर्ण जीतने वाली पहली खिलाड़ी बनी है? यह है पूजा पटेल जो छत्तीसगढ़ की हैं। अगला है आयोजित इसका कहाँ हुआ था? ये हुआ था आपके गुजरात में और सैंतीसवां खेल जो होगा वो गुजरात गोवा में होगा। देश का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव किया गया है मोढेरा गुजरात में। ये पूरी तरीके से सौर ऊर्जा से संचालित होगा। मावम लोहा गुफा जिसे हाल ही में यूनेस्को के दुनिया के पहले hundred I U G C G S भूवैज्ञानिक स्थलों में शामिल किया गया है, वो भारतीय राज्य मेघालय में स्थित है। पहला ग्लोबल ड्रोन एक्सपो 2022 आयोजित किया गया है चेन्नई में। भारतीय सड़क कांग्रेस का आयोजन लखनऊ में किया गया है। एफआईएच पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर चुना गया है हरमनप्रीत सिंह को। बिलियर्ड्स चैंपियनशिप में 25वां विश्व खिताब अपने नाम करने वाले भारतीय खिलाड़ी बने हैं पंकज आडवाणी। विश्व की सबसे ऊंची शिव प्रतिमा विश्वास स्वरूपम का लोकार्पण किया जा रहा है राजसमंद राजस्थान में। मालाबार नौसैनिक अभ्यास 2022 की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? ये जापान के द्वारा किया जाएगा और ये अभ्यास जो है वो क्वाड देशों के मध्य होगा। अब आपको कमेंट में बताना है क्वाड देशों में कौन-कौन से देश शामिल हैं।
ठीक है, अगला है सतत पर्वतीय विकास शिखर सम्मेलन 11 का आयोजन किया जाएगा लेह में। आतंकवाद विरोधी अभ्यास 2022 कहाँ पर किया जाएगा? ये किया जाएगा मानेसर हरियाणा में। एजुकेशन 4.0 रिपोर्ट किस संस्थान द्वारा जारी की जाती है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा इसको जारी किया जाता है। भारत का पहला वाटर स्पोर्ट्स सेंटर स्थापित है बिलासपुर हिमाचल प्रदेश में। कुआफू एक उपग्रह किस देश ने लॉन्च किया है? ये चीन ने लॉन्च किया है। फुटबॉल फॉर ऑल पहल की शुरुआत किस राज्य ने की है? उड़ीसा ने की है, स्कूली बच्चों को फुटबॉल की शिक्षा देने हेतु। भारत का पहला कडावुर स्लेंडर लोरिस अभ्यारण्य किस राज्य में अधिसूचित किया है? यह है आपके तमिलनाडु में। शेख जायद अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार के विजेता हैं professor Wajahat Hussain. Public affair index 2022 में कौन सा देश या कौन सा राज्य बड़े राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान पर रहा है? तो वो है आपका हरियाणा। एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2022 में भारत के एकमात्र पदक विजेता हैं आपकी हर्षदा गरुड़। एशिया के सबसे बड़े संपीड़ित बायोगैस सीबीजी संयंत्र का उद्घाटन किया गया है संगरूर, पंजाब में। देश का तैंतीसवां हाथी रिजर्व बना है आपका तराई हाथी रिजर्व। ठीक है, अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली महिला जीतने वाले पहले भारतीय पहलवान हैं आपके अमर सहरावत। किस देश की संसद में महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक हो गई है? तो ये है आपके न्यूजीलैंड में। ठीक है, तो हम लोगों ने प्रहार मैगजीन के दोनों पार्ट्स कंप्लीट कर लिए हैं, पूरी मैगजीन हम मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली है।